नमस्कार दोस्तों, SK House Plans में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने आप सभी के लिए 22 फीट बाई 45 फीट का house plan तैयार किया है। इसमें वन साइड रोड और थ्री साइड अदर प्रॉपर्टीज हैं। आप सभी को मेरा बनाया हुआ house plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकॉन का बटन दबाएँ जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए प्लान देखते हैं। ये हमने ग्राउंड फ्लोर प्लान तैयार किया है, ये रोड साइड है। इधर प्लॉट का साइज 22 फीट वाइड है और यहाँ पर हमने मेन गेट दिया है और यहाँ पे पार्किंग के लिए 10 फीट बाई 10 फीट 9 इंच का स्पेस दिया है। हमारी गाड़ी पार्क हो जाएगी। और लेफ्ट साइड में ही हमने स्टेयर केस दिया है 6 फीट वाइड, जिसमें 3 फीट वाइड स्टेयर्स हैं ऊपर की मंजिल पर जाने के लिए। और ये हमारा ड्राइंग रूम है। ड्राइंग रूम का साइज है 10 फीट बाई 12 फीट और यहाँ हमने वेंटिलेशन के लिए इधर पार्किंग की तरफ इसकी विंडो दी है और एक ये डोर और ये दूसरा डोर अंदर लॉबी में जाने के लिए। ये हमने किचन बनाया है। किचन का साइज है 10 फीट बाई 8 फीट। यहाँ ये इसका वेंटिलेशन के लिए हमने इधर स्टेयर केस की तरफ इसकी विंडो दी है और यहाँ पर गैस स्टोव और यहाँ सिंक डिजाइन की है और यहाँ पर आर्च प्रोवाइड की है। और ये हमारा लॉबी कम डाइनिंग एरिया रहेगा। ये 10 feet by 16 feet 6 inch है और यहाँ पर हमने डाइनिंग टेबल डिजाइन की है और यहाँ पर हमने ओपन स्पेस दिया है। यहाँ पर हम जाल डाल देंगे जिससे हमारा इसमें डाइनिंग एरिया और इसमें लॉबी में रोशनी बनी रहेगी और हवा आती रहेगी। और ये टॉयलेट है, common toilet, 6 feet 6 inch by 5 feet 6 inch का। और पीछे की साइड में ये बेडरूम है 10 फीट बाई 14 फीट का और यहाँ पर ये वार्डरोब डिजाइन की है और यहाँ पर हमने ओपन स्पेस दिया है। इसका, इस रूम का वेंटिलेशन भी इधर ही रहेगा। यहाँ पर हमने वेंटिलेशन के लिए विंडो लगाई है और यहाँ पर ये टॉयलेट बनाया है। टॉयलेट का साइज है 5 feet 6 inch by 6 feet और ये सेकंड बेडरूम है 10 फीट बाई 10 फीट का। इसमें हमने वेंटिलेशन के लिए इधर विंडो दी है ओटीएस की तरफ। तो दोस्तों आप सभी को मेरा बनाया हुआ प्लान पसंद आएगा। आप सभी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।